नववर्ष की खुशखबरियों में एक और खुशखबरी आई। एक तो कोविड वैक्सीन अप्रूव हुआ और दूसरा कि हमारे देश के जो प्रधानमंत्री हैं वो दुनिया के जितने भी राष्ट्रपति हैं, प्रधानमंत्री हैं, उनमें उनका स्थान नंबर वन पोजीशन पर है। इस तरह का सर्वे हुआ, एक अमेरिका की एजेंसी है मॉर्निंग कंसल्ट, उन्होंने पूरी दुनिया भर के जो नेता हैं उनका सर्वे करा और उसमें ये हमारे लिए गर्व की बात है कि भारत के प्रधानमंत्री जी का जो स्थान है वो दुनिया के सभी नेताओं में नंबर वन पोजीशन पर, और वो भी आ, बहुत मार्जिन से पचपन अंकों से वो नंबर वन पोजीशन पर हैं। और प्रधानमंत्री जो राष्ट्रपति हैं ब्राज़ील के, वो आधे उनतीस अंकों से, और फिर ऑस्ट्रेलिया के जो प्रधानमंत्री हैं वो सत्ताईस अंकों से नंबर दूसरे और तीसरे स्थान पर हैं। ये उपलब्धि जो है ये सिर्फ प्रधानमंत्री मोदी जी की नहीं है, ये देश के हर एक नागरिक की उपलब्धि है और इसीलिए एक गर्व की बात है। साथ साथ ये भी याद आता है कि हमारे प्रधानमंत्री जी को दुनिया के बारह राष्ट्रों ने अपना सिविलियन जो ऑनर है वो भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी को दिया हुआ है। ये भी एक बहुत बड़े गर्व की बात है। और हर तरह का आप सर्वे ले लीजिए, एक गैलप सर्वे है स्विट्जरलैंड का, आ, हमारे आईएनएस का सी वोटर सर्वे है, इन सभी में प्रधानमंत्री जी की जो रेटिंग है वो बहुत ऊंची आ रही है। वो भी एक ऐसे समय पर जहां दुनिया महामारी से निकल रही है और महामारी का कोई जवाब किसी के पास था नहीं, उसके बावजूद भी एक उभरते राष्ट्र ने दुनिया को एक उदाहरण दे दिया और उसमें जो नेतृत्व है उसका एक बहुत बड़ा रोल होता है, जनता का भी बहुत बड़ा रोल है और मीडिया का भी बहुत बड़ा रोल है। आ, मीडिया को भी मैं धन्यवाद देता हूं कि भारत की सरकार और भारत के मतदाताओं को आपने जोड़ के रखा हुआ है और टेक्नोलॉजी के माध्यम से सोशल मीडिया से भी जुड़े हुए हैं। नीतियां बनती हैं तो ऐसी बनती हैं जो नीचे लाभ पहुंचाएं और नीचे से जो फीडबैक आता है वो तुरंत सरकार तक पहुंचता है। इसी तरह से जो समन्वय होकर ये एक अच्छा काम हो रहा है देश में और प्रगति कर रहा है देश तेजी से। नववर्ष की भी मैं शुभकामनाएं देता हूं सभी देशवासियों को। जैसे प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा कि हमें सतर्क भी रहना है और हमें सचेत भी रहना है, जो प्रोटोकॉल है उसको फॉलो करना है। आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। और एक बार नववर्ष में हम सब संकल्प लें कि खुद को तो मजबूत करें, साथ साथ समाज को, राष्ट्र को मजबूत करें।